Hello everyone, welcome to Global People's Academy episode three. ठीक है, Translation hindi to English, अनुवाद Hindi से अंग्रेजी में। तो इस एपिसोड में हम लोग अनुवाद करेंगे। सेंटेंस नंबर वन, महामहिम राज्यपाल 28 को रीवा में आदिवासियों से करेंगे संवाद। ठीक है, ये है। दूसरा है, गिट्टी का अवैध परिवहन करते डंपर वाहन जब्त। तीसरा है, शिक्षा व्यवसाय का नहीं राष्ट्र को जागृत करने का साधन है। ओके, और नंबर फोर है, अपने सपनों को कभी नहीं छोड़ें। ओके, और लास्ट, ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। तो let's get started. Sentence number one, इसमें है महामहिम राज्यपाल 28 को रीवा में आदिवासियों से करेंगे संवाद। ठीक है, तो ये न्यूज़ हेडलाइन के स्टाइल में लिखा हुआ है और ये जो सेंटेंस है फ्यूचर इंडिफिनिट में है, फ्यूचर इंडिफिनिट में है। ठीक है, इसमें जो सब्जेक्ट है महामहिम राज्यपाल है, महामहिम राज्यपाल। और महामहिम के लिए जो शब्द यूज होता है हिज एक्सीलेंसी, लेकिन अब ये जो शब्द है इंडिया में यूज नहीं करते। ठीक है, तो इसके स्थान पर हिज एक्सीलेंसी के स्थान पर यूज करेंगे ऑनरेबल, ऑनरेबल। ठीक है, इसको शॉर्ट में लिखते हैं एच ओ एन ऊपर एपोस्ट्रॉफी और बी एल ई। ठीक है, ऑनरेबल। ओके, तो आ, क्या हो जाएगा subject, honourable governor, honourable governor. ठीक है, सब्जेक्ट हो गया। अब इसमें क्रिया क्या है, तो संवाद करेंगे। क्या करना है, संवाद करेंगे गवर्नर। ठीक है, तो honourable governor to interact, interact means संवाद करना, इंटरएक्ट किसके साथ, विथ, विथ मीन्स साथ से। ठीक है, तो आदिवासियों से, आदिवासियों से, तो विथ ट्राइबल्स। ठीक है, ट्राइबल्स, ट्राइबल्स मीन्स आदिवासियों। ठीक है, ट्राइबल्स कहाँ करेंगे, इन रीवा, रीवा में, इन रीवा। और किस तारीख को करेंगे, 28 को। ठीक है, तो इसके लिए होगा ऑन ट्वेंटी एट्थ।
ओके, तो ये हो गया translation. Honourable governor to interact with tribals in Rewa on twenty eighth. Clear है, यहाँ पर ऑनरेबल गवर्नर है और टू इंटरेक्ट, टू इंटरेक्ट ये जो टू है ये बता रहा है फ्यूचर, ठीक है, यानी वो इंटरेक्ट करने वाले हैं, टू इंटरेक्ट, ठीक है, वो जो गवर्नर हैं संवाद करने वाले हैं, ठीक है, ये काम जो है फ्यूचर में होने वाला है। तो ये क्लियर है। ओके, सेंटेंस नंबर टू, इसमें है गिट्टी का अवैध परिवहन करते डंपर वाहन जब्त। ठीक है, ये जो सेंटेंस है पास्ट इंडिफिनिट में है, पास्ट इंडिफिनिट में, ठीक है, वाहन जब्त हो गया। तो इसमें जो है सब्जेक्ट है क्या है, वाहन, ठीक है, डंपर वाहन, डंपर वाहन। तो यहाँ पर लिख लेते हैं डंपर व्हीकल, ठीक है, वाहन मीन्स व्हीकल। ओके, और काम क्या हुआ है, वर्ब क्या है, तो पास्ट इंडिफिनिट है तो सेकेंड फॉर्म लगेगा क्रिया का, ठीक है, सीज्ड जब्त हो गया, ठीक है, सीज्ड, सीज्ड इस तरह से लिखा जाएगा, सीज्ड। ओके, और डंपर व्हीकल सीज्ड क्या करते हुए, क्या करते हुए, गिट्टी का अवैध परिवहन करते हुए, गिट्टी का अवैध परिवहन करते हुए, ठीक है, तो परिवहन करते हुए का English होगा ट्रांसपोर्टिंग, ट्रांसपोर्टिंग, और क्या ट्रांसपोर्ट कर रहा था, ट्रांसपोर्टिंग गिट्टी, वैलेस्ट, ब्लास्ट नहीं पढ़ना है, ठीक है, वैलेस्ट, तो ये गिट्टी, इसका अर्थ क्या होता है, गिट्टी, ट्रांसपोर्टिंग वैलेस्ट इलीगली, ठीक है, अवैध रूप से, इलीगली, क्लियर है, ये पूरा हो गया translation. Okay, sentence number three, sentence number three है शिक्षा व्यवसाय का नहीं राष्ट्र को जागृत करने का साधन है। तो ये सेंटेंस जो है प्रेजेंट इंडिफिनिट में है, प्रेजेंट इंडिफिनिट में है, ठीक है। तो इसमें जो सब्जेक्ट है क्या है, शिक्षा, एजुकेशन, ठीक है। तो इस सेंटेंस को इस तरह से सिंप्लीफाई करके पढ़ सकते हैं। कैसे होगा, शिक्षा व्यवसाय का साधन नहीं है बल्कि राष्ट्र को जागृत करने का साधन है, ठीक है। तो एजुकेशन is.
Education is not a means of means of business. ठीक है, मीन्स मीन्स साधन। तो जो शिक्षा है, education is not a means of business. ठीक है, बिजनेस शिक्षा जो है बिजनेस का साधन नहीं है, बल्कि but but a means a means to awaken awaken the nation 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 means राष्ट्र। ठीक है, राष्ट्र, नेशन मीन्स राष्ट्र, और to awaken to awaken means जागृत करना जागृत करना। ठीक है, क्लियर है। तो इसका Translation इस प्रकार से हो जाएगा। सेंटेंस नंबर फोर, अपने सपनों को कभी नहीं छोड़ें। तो ये सेंटेंस जो है प्रेजेंट इंडिफिनिट में है और इसका अनुवाद किस तरह से होगा? नेवर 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 मीन्स कभी नहीं, नेवर मीन्स कभी नहीं। छोड़ें, छोड़ना, त्यागना, ठीक है, प्रयास करना, बंद करना, इसके लिए जो फ्रेज है, वाक्यांश है, ये है गिव अप ऑन। ठीक है, ये जो फ्रेज है, ठीक है, गिव अप ऑन मीन्स होता है छोड़ना, त्यागना, प्रयास करना, बंद कर देना। ठीक है, योर ड्रीम्स, योर ड्रीम्स, ठीक है, ड्रीम्स, ड्रीम्स मीन्स सपनों, ठीक है, योर अपने। तो इसका अनुवाद क्या हो गया? Never give up on your dreams. Clear है? ओके। सेंटेंस नंबर फाइव, ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। ठीक है, प्रेजेंट इंडिफिनिट में माना जाएगा और एक कहावत है, प्रोवर्ब है। ठीक है, तो ईमानदारी, honesty, honesty is is the best policy policy. ठीक है, ऑनेस्टी ईमानदारी, इज है द बेस्ट सबसे अच्छी, ठीक है, सबसे अच्छी द बेस्ट. ठीक है, और नीति पॉलिसी, नीति पॉलिसी। यहाँ पर द बेस्ट क्यों लगा है? तो गुड, गुड मीन्स अच्छा और बेटर मीन्स उससे अच्छा, की तुलना में अच्छा, और बेस्ट मीन्स सबसे अच्छा। ये क्या है? ये कंपैरेटिव डिग्री हो गया, गुड, बेटर, बेस्ट, ये सुपरलेटिव डिग्री है। ठीक है, यहाँ पर क्या है? बेस्ट सुपरलेटिव डिग्री है, तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले द लगता है। क्लियर है? Honesty is the best policy. तो इस एपिसोड में इतना ही। Thanks for watching this video.